भाई साहब, आप सबको शुभकामनाएं, क्योंकि बाजार ने आज फिर एक नया लाइफ टाइम हाई 22,525 के लपेटे में बनाया, तो काट दिया जी, काट दिया, 22,500 का लेवल काट दिया। अगला बॉस ये जो बाजार काट सकता है, जो पीक बना सकता है, जिसके ऊपर इसकी नज़रें हैं, मार्च के महीने में मिनिमम ऐसे इंडिकेटर बाजार में उत्पन्न हो रहे हैं, ऐसा माहौल बन रहा है कि 23,000 का लेवल इस महीने कटता दिख रहा है, जिसकी चर्चा मैंने आज की वीडियो में करी है टेक्निकल इंडिकेटर्स के द्वारा। मैं nifty50 की बात कर रहा हूँ।
सर कल महाशिवरात्रि है।
हाँ, और कल छुट्टी है, आपको बता दूं महाशिवरात्रि की, तो कल बाजार बंद रहेगा। तो आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आपका कहते हैं ना, शिव भगवान शिव का बल हम सबको मिले और हम शेयर बाजार में ऑपरेटर रूपी दानव को हराकर विजय प्राप्त कर सके। आपका क्या विचार है कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अच्छा, मेरी इस बात का भी जवाब दीजिए, आपको लगता है 23,000 बाजार भागी काटेगा, उस बारे में भी आप कमेंट में ज़रूर लिखिए। और इसके अलावा Tata Group की कंपनियों के शेयर क्यों लगातार भाग रहे हैं, स्पेशली 4-5 कंपनियां बहुत तेज़ी से भाग रही हैं, इसकी डिटेल में चर्चा आज की वीडियो में करिए, तो मिस मत करिएगा। आज लास्ट में भी कोई अच्छी बातें मैंने आपको बताई हैं, पूरी वीडियो देखिए। इसके लिए आप अपने विचार कमेंट में जरूर लिखिए, क्योंकि डार्लिंग मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ। शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल एजुकेशनल वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप। शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in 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 Hindi में। <laughs> कैसा ल- <laughs> कैसे हैं आप? <laughs> क्या भाई, आज अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया। आज मार्केट ने फिर एक नया लाइफ टाइम हाई लगाया और nifty50 जो है साढ़े बाईस हज़ार के पार हो गया। एक प्रश्न आज सबके मन में चल रहा है कि यार ये Tata Group के शेयरों में क्यों ज़बरदस्त तेजी है। तो मैंने कहा भाई आज इसके लिए एक छोटा सा मैंने कहा डिस्कशन कर लेंगे। मैंने इसका एक इमेज निकाला था। देखो हो क्या रहा है, टाटा सन्स आईपीओ को, आ, टाटा सन्स जो कंपनी है उसको सेबी की गाइडलाइन सेटिस्फाई करने के लिए आईपीओ लेके आना पड़ेगा। जब आईपीओ लेके टाटा सन्स आएगा तो उसके shares मार्केट में लिस्ट हो जाएंगे। तो अब है क्या, Tata chemicals, Tata power, Tata motors, Indian hotels, इन्होंने टाटा सन्स में इन्वेस्टमेंट की हुई है, जो अभी इनकी बुक्स में चल रही होगी मेरे हिसाब से एट कॉस्ट।
तो अब जब वो शेयर लिस्ट हो जाएगा तो उसकी मार्केट वैल्यू डिस्क्लोज हो जाएगी, तो डेफिनेटली बेनिफिट होगा। और ऐसा माना जा रहा है कि जो ये कंपनी है लगभग एक लाख तीस हजार करोड़ की है। मैं किस कंपनी की बात कर रहा हूं? टाटा सन्स लिमिटेड की। अब टाटा सन्स के अंदर टाटा केमिकल्स ने के पास जो होल्डिंग है वो लगभग तीन परसेंट है। टाटा केमिकल के पास तीन परसेंट है, मैं यहाँ लिख देता हूँ साइड पे, ठीक है, आपको इजी लगेगा, कलर ले लेता हूँ लाइट, तीन परसेंट है। टाटा मोटर्स के पास भी तीन परसेंट है, टाटा पावर के पास दो परसेंट है, ठीक है, और इंडियन होटल के पास एक परसेंट है। ये उनके पास होल्डिंग है। अब अगर आप हिसाब लगाएंगे तो ये थोड़ा सा मैंने इसका गलत बताया आपको, कंपनी की जो वैल्यू निकल के आ रही है वो आठ लाख सत्तर हजार करोड़ है। वैल्यू मैंने थोड़ी गलत बता दी, आठ लाख सत्तर हजार करोड़ के आसपास है, eight lakh seventy thousand crore Tata Sons Limited की वैल्यू। तो eight lakh seventy thousand crore के हिसाब से ये कैलकुलेशन है। अब लिस्टिंग के बाद हो सकता है वैल्यू दस लाख करोड़ निकले। अब जो टाटा केमिकल्स है उसके पास उसके तीन परसेंट shares है, तो आप उसकी वैल्यू निकाल लीजिए। फिर जो टाटा पावर है उसके पास दो परसेंट शेयर के करीब है, टाटा मोटर्स के पास है जो तीन परसेंट shares हैं, इंडियन होटल्स के पास लगभग एक परसेंट शेयर है। तो उन शेयरों की ये मार्केट वैल्यू है जो यहां पर आप देख रहे हैं, समझ गए आप, ये मार्केट वैल्यू है। अब क्या है कि टाटा केमिकल एक छोटी कंपनी है, उसकी कुल वैल्यू जो है वो तीस हजार करोड़ है। अब जब ये जो तीन परसेंट होल्डिंग वो उसमें रखता है, जब उसकी मार्केट वैल्यू निकल के आएगी वो उन्नीस हजार आठ सौ करोड़ निकल के आएगी। तो तीस हजार पे उन्नीस हजार आठ सौ करोड़ सीधे सीधे छियासठ परसेंट की ग्रोथ हो गई, इसलिए वो शेयर भागा। साढ़े नौ सौ चल रहा था, तेरह सौ पार हो गया। तो लगभग हम कह सकते हैं कि अब टाटा केमिकल में ऑलमोस्ट, और कह लो सौ रुपये तक आ सकती है तेजी, और ऑलमोस्ट जो टाटा सन्स की इन्वेस्टमेंट की वैल्यू की अनलॉकिंग होनी थी वो हो गई है। टाटा पावर जो है उसकी वैल्यू टाटा पावर में निकलती है लगभग तेरह हजार करोड़, वो टेन परसेंट उसकी मार्केट कैप के बराबर, यानी टाटा पावर की वैल्यू टेन परसेंट तक बढ़ सकती है शेयर की, वो भी आज सात एक परसेंट बढ़ चुका है। टाटा मोटर्स की छः परसेंट है क्योंकि उसका मार्केट कैप ज़्यादा है, वो भी आज काफ़ी बढ़ चुका है। इंडियन होटल्स की ग्यारह परसेंट के आसपास है होल्डिंग, वो भी उस पर मैंने ट्रैक नहीं किया प्रैक्टिकली। तो ये कारण है जिसकी वजह से वैल्यू एक बारी को बढ़ रही है। तो इस करके इस वक्त हाहाकार मचा हुआ, इन्वेस्टर्स को लग रहा है भाई ये शेयर खरीद लो, ये तो बहुत आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन आप समझ लीजिए जो भी इस न्यूज़ से पहले वैल्यू थी, अगर टाटा केमिकल के शेयर की वैल्यू वहाँ से पचास एक परसेंट बढ़ जाती है तो समझो वो डिस्काउंट हो गया, पचास साठ परसेंट बढ़ जाती है।
टाटा पावर की आठ दस परसेंट बढ़ जाती है तो मान के चलो वो डिस्काउंट हो गया। टाटा मोटर की पाँच छः परसेंट बढ़ के बढ़ जाती है तो मान के चलो वो डिस्काउंट हो गया। इंडियन होटल की आठ दस परसेंट बढ़ जाती है तो मान के चलो वो डिस्काउंट हो गया। तो मैं आपको बता देता हूँ, अब टाटा पावर की बात करूँ तो आज ही आठ परसेंट बढ़ गई है, कल भी थोड़ी सी बढ़ी थी तो वो तो समझो ऑलमोस्ट उसका इम्पैक्ट आ गया। टाटा मोटर की आज दो परसेंट बढ़ी है, कल भी मेरे ख्याल थोड़ी बढ़ी थी तो उसमें थोड़ी सी मान लीजिए गुंजाइश है, पर टाटा मोटर पहले ही पिछली न्यूज़ के ऊपर भाग चुका है, इसलिए उस पर इतना इम्पैक्ट नहीं आया। अब इंडियन होटल की बात कर लेते हैं। इंडियन होटल की आज ढाई परसेंट भाग गया है, और अगर चार्ट देखता हूँ तो ये वैसे ही बहुत समय से भाग रहा है, तो इसलिए इसमें भी आज भी ढाई परसेंट भाग गया, तो उसका भी मतलब मान लो इतना इम्पैक्ट वाली बात नहीं है, क्योंकि वो पहले ही बहुत भाग गया है। टाटा केमिकल एक्चुअली पहले मरा पड़ा था, इसलिए उसमें ज़्यादा तेज़ी आई है। तो ये सारी देखो कहानी थी जो मैंने आपको खुल के बता दी। तो अब आपने डिसाइड करना है कि कौन सा कंपनी का शेयर अंडर वैल्यू है, इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। अब ये मैं सोचता हूँ कि आपके ऊपर है, पर रीजनिंग मैंने आपको दे दी है। आपका क्या विचार है? Tata chemical, Tata power, Tata motors, Tata Indian hotels कहाँ तक भाग सकते हैं? कमेंट में डार्लिंग ज़रूर लिखना, क्योंकि सारे कमेंट पढ़ता हूँ। ये तो हो गई इसकी कहानी। अब मैं आपको एक दूसरी बात बताता हूँ कि भाई आज बाजार की अगर हम, वो आपने स्पेशल स्क्रीनशॉट निकाले थे, डाले नहीं?
डाले सर?
अच्छा थोड़ा बाद में, ठीक है।
हाँ।
हम्म।
पहले वो रेगुलर वाले आएंगे ना सर।
तो ये तो देखो जी इसकी कहानी होगी। पहले थोड़ा सा एंड इंटरनेशनल मार्केट की बात कर लेते हैं कि क्या चल रहा है भारतीय बाज़ारों में। तो हो गया जो हो गया। अब कल आपको बताऊंगा भारतीय बाज़ार बंद है, हम सीधा सोमवार को खुलेंगे, तो यानी तीन दिन की छुट्टी है, जो निवेशकों के लिए बड़ी पेनफुल होती है क्योंकि उनका मन बाज़ार में लगा रहता है। तो अब अगर मैं बात करूं आज एशियाई बाज़ार को, तो सारे एशियाई बाज़ार बुरी तरह गिरकर बंद हुए हैं। उसके मुकाबले अगर मैं अपने बाज़ारों की बात करूं, देखो अपने बाज़ार तो फ्लैट ही बंद हुए हैं, nifty50 की बात स्पेशली अगर मैं करता हूं तो। बाकी सारे एशियाई बाज़ार गिरकर बंद हुए, एक ऑस्ट्रेलिया हल्का सा ग्रीन में बंद हुआ है। यूरोपियन बाज़ारों की बात करूँ तो ठीक चल रहे हैं, सारे ग्रीन में ठीक ठाक ग्रीनरी नज़र आ रही है। अगर यूएस के बाज़ारों की बात करूँ, सारे ग्रीन में ठीक ठाक ग्रीनरी नज़र आ रही है, सिर्फ ब्राज़ील आधा परसेंट गिरा हुआ है। भारतीय बाज़ारों में निफ्टी बैंक तो जो है पॉइंट टू सेवन परसेंट गिरकर बंद हुआ और nifty50 जो है ठीक ठाक मतलब फ्लैट ही बंद हुआ है। अब पहले देखते हैं मार्केट का फियर क्या, मार्केट में फियर लगातार बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं बाज़ार जो है उतनी पकड़ नहीं बना पा रहा है, तो मार्केट फियर बढ़ रहा है।
तो इसका हमें ध्यान रखना है। अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर्स अभी कोई फ़ायदेमंद तो है नहीं, हायर साइड पे ही है। चाहे बात कर लो यूएस डॉलर इंडेक्स की, क्रूड की, हल्का सा सुधार है यूएस डॉलर रूपी के अंदर। टेन ईयर ट्रेजरी यील्ड में भी हल्का सुधार है, पर अभी भी वो चार से ऊपर है। यानी अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर्स कहीं ना कहीं थोड़े थोड़े अनफेवरेबल ही हैं। आज की अच्छी न्यूज़ ये है कि आज एफ ने दबाकर नेट खरीदारी करी है 7,304 करोड़ की कैश सेगमेंट में, 821 करोड़ की इंडेक्स फ्यूचर में, 3,622 करोड़ की स्टॉक फ्यूचर में। कुल मिलाकर पौने बारह हजार करोड़ की उन्होंने खरीदारी करी है। डीआईज ने भी जम के खरीदारी करी है। कुल मिलाकर 9,905 करोड़ की आज खरीदारी आई है कैश सेगमेंट में, पर शेयर बाजार कुछ नहीं भागा है। उसने आज नया लाइफ टाइम हाई लगाया, पर ऐसा कुछ भागा नहीं है। अब जो है इंडेक्स में जो एफ की लॉन्ग है लोअर साइड पे ही है, stocks में रीजनेबल है। तो इंडेक्स में अभी बहुत गुंजाइश है, stocks में रीजनेबल है। अब बात करते हैं आज बाजारों की। तो आज बाजारों का जो टिल्ट था वो भागने वाले शेयरों की तरफ था। तेरह सौ इकसठ शेयर भागे हैं, जिसके मुकाबले 830 शेयर गिरे हैं। तेरह सौ इकसठ भागे, 830 शेयर गिरे। आज जो टॉप परफॉर्मर्स थे Tata chemicals, Tata power, reason मैंने इसका समझाई दिया, चोला इन्वेस्टमेंट और जी एंटरटेनमेंट। बड़े दिनों के बाद भागा अपना आज। एक जी एंटरटेनमेंट का शेयर ऐसा है जिसमें हम मियाँ बीवी को मिलाकर 21 लाख के आसपास का नुकसान है। ये भाग जाए तो वारे न्यारे हो जाएंगे। तो देखिए ये एक ऐसा शेयर, इसके बावजूद भी बहुत बड़ा प्रॉफिट है क्योंकि बाकी shares में अच्छी मजबूती हमने बनाई है। गिरने वालों में एम एंड एम सबसे आगे था, अपोलो टायर्स, बीपीसीएल और बॉश। ओवरऑल बढ़ने वाले शेयर ज़्यादा थे, गिरने वाले शेयर कम थे। ये मार्केट के लिए एक अच्छा सूचक थे। अब बाजार में आज बात करूं तो अगर आप ध्यान से देखेंगे आज बाजार में कोई nifty50 में कोई झोल नहीं था। जैसा कि मैंने कल भी बताया था, मुझे लगता है आज ऑपरेटर ने सारी चीज़ें सेल की हुई थी, तो रेंज बाउंड रहा। अगर आप ध्यान से देखेंगे 95 पॉइंट्स के बीच में घूमता रहा। कल बाईस हज़ार चार सौ चौहत्तर पे खुला था, बंद हुआ था। आज बाईस हज़ार पाँच सौ पाँच पर खुला, बाईस हज़ार पाँच सौ पच्चीस का पीक बनाया, नीचे बाईस हज़ार चार सौ तीस का बॉटम बनाया। बॉटम बनाया था बिगनिंग में, पीक बनाया था एंड में। पीक को चार बार टच भी करने की कोशिश की, अल्टीमेटली पीक के आसपास ही बाईस हज़ार पाँच सौ के लपेटे में बंद हुआ। लाइफ टाइम हाई आज अचीव किया है बाईस हज़ार पाँच सौ पच्चीस का। आज का डेटा पूरी तरह से संकेत कर रहा है कि माल पब्लिक ने खरीदा हुआ था ऑप्शंस का और आपके एफ आईज ने बेचा हुआ था, इसलिए रेंज बाउंड मूवमेंट करके सारे के सारे ऑप्शन ट्रेड उनके एक्सपायर करा दिए। आज अगर आप देखेंगे बहुत अच्छी तेजी Tata steel, Tata consumer product, Bajaj auto, Tata motor, JSW steel, UPL, Hindalco. UPL में भी अच्छा खासा नुकसान है, ये भागेगा तो मज़ा आ जाएगा।
गिरने वालों में M and M, B P C L, Reliance, Axis, I C I C I, L T I, Mindtree और ओ एन जी सी प्रमुख थे। अब अगर चार्ट पे देखेंगे तो चार्ट पर अप ट्रेंड बरकरार है, बाजार अभी फुल टॉस अप ट्रेंड में ही चल रहा है। कैंडलों का आप चार्ट बनाएंगे ऊपर है और बोलिंजर बैंड स्ट्रेट अवे अब वो भी ऊपर की तरफ हो गया है, तो यानी अभी बाजार में बुल ट्रेंड इंटैक्ट है, अभी कोई ऐसे चिन्ह नहीं है, बड़ा इंटैक्ट है। हालांकि एक ही बात है कि एम ए सी डी चार्ट पे बहुत मजबूती नहीं आ रही है, इसका मतलब बाजार हल्के हल्के बढ़ रहा है। वैसे हल्के हल्के बाजार बढ़ता है तो वो भी अपने आप में अच्छी बात है, क्योंकि अगर बाजार हल्के हल्के बढ़ता है तो गिरता भी हल्के हल्के ही है, तो हल्का हल्का इंडेक्स रहे तो कोई बुराई नहीं है। हालांकि हम लोगों को आदत हो गई है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने की, बाजार में थोड़ी फ्लक्चुएशन है तो दिल कहता है ना, घबराने लगता है, कहते हैं दिल दिल पुकारे भाग रे भाग रे भाग रे, तो भाग रे वाली बात ज़्यादा हमारे अंदर समा गई है, जबकि आर एस आई भी जो है 64 के ऊपर है। यानी एम ए सी डी चार्ट पर हमारा टेक्निकल इंडिकेटर न्यूट्रल है। Candlestick chart, Bollinger band, E M moving average, इन सभी इंडिकेटर्स पे बाजार बुलिश है। आर एस आई पे भी बाजार बुलिश है। सिर्फ एक एम ए सी डी ऐसा इंडिकेटर है जहां पे बाजार जो है न्यूट्रल की तरफ है। अब हमारा नया हफ्ता शुरू हो रहा है। नया हफ्ता पे के लिए हम 22,500 को बेस लेके चलते हैं, तो 22,500 पे देखेंगे कॉल रेटिंग हाईएस्ट है, पुट रेटिंग कम है। 22,400 नीचे चले जाते हैं तो कॉल रेटिंग घट जाती है, पुट रेटिंग बढ़ जाती है। ऊपर चले जाते हैं तो कॉल रेटिंग बढ़ती है, पुट रेटिंग बिल्कुल साफ हो जाती है। मैक्सिमम पेन भी 22,500 पे, यानी आज डेटा कुछ हमें इंसाइट नहीं दे रहा है, मंडे को देगा क्योंकि कल छुट्टी है। मंथली वाला वैसा ही चल रहा है, 22,000 पे पुट राइटिंग हाईएस्ट है, 23,000 पे कॉल राइटिंग हाईएस्ट है, मैक्सिमम पेन 22,000 पे, यानी कहीं ना कहीं बाजार मंथली वाला कह रहा है कि थोड़ा मुझे नीचे की तरफ जाना है। हालांकि 23,000 पे भी अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट है, टक्कर देने वाला है, इसलिए बहुत कॉन्फिडेंस के साथ कोई बात नहीं कही जा सकती। बाकी इस महीने ऐसा लगता है कि 23,000 का लेवल एक बार बाजार छू सकता है। अब जो वीकली पीसीआर रेशियो है वो बड़ा नॉर्मल स्टार्ट हुआ 1.1, यानी इसके बढ़ने की अपर साइड का काफ़ी गुंजाइश है। मंथली वाला पीसीआर ठीक ठाक 1.34 पे चल रहा है। जहां nifty50 आज बढ़कर बंद हुआ, वहां निफ्टी बैंक घटकर बंद हुआ। हालांकि कल निफ्टी बैंक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था। अगर आज निफ्टी बैंक का मूवमेंट देखेंगे, वैसे ठीक ठाक सही मूवमेंट है, बहुत ज़्यादा तो मैं कहूँगा ये भी नहीं है, साढ़े तीन, सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ पॉइंट के बीच में ये फ्लक्चुएट करता रहा। कल सैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंसठ पे बंद हुआ था, आज अड़तालीस हज़ार पैंतीस पर खुला। शुरू में ही पीक बना लिया, उसके बाद इसका सारा दिन मूवमेंट नीचे की तरफ था। तीन बार इसने बॉटम टच किया सैंतालीस हज़ार सात सौ सैंतालीस का, फिर बॉटम के आसपास ही सैंतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस पर एक सौ उनतीस पॉइंट गिरकर पॉइंट टू सेवन परसेंट की गिरावट के साथ बंद हुआ।
आज जो शेयर चढ़े थे वो पाँच थे, AU small finance, IndusInd bank, SBI, HDFC, Bandhan bank. बड़े दिन से मुझे लग रहा है, हालांकि मैंने आज इसका एक फ्यूचर स्क्वायर ऑफ किया है, मुझे उम्मीद है। अब वो आदमी बोर हो जाता है, मेरे पास सात फ्यूचर पड़े हैं इसके, तो मैंने कहा एक तो स्क्वायर करो, एक में तो थोड़ा प्रॉफिट बुक करो, बाकी आदमी बोर हो जाता है, चल ही नहीं रहा है। मेरे हिसाब से इंडसइंड बैंक में एक बड़ी तेज़ी आनी चाहिए और ये सोलह सौ का लेवल क्रॉस करेगा। हालांकि ये जो ओपिनियन है थोड़ा सा बायस्ड भी है, क्योंकि मेरी इसमें होल्डिंग बहुत ज़्यादा है, तो हो सकता है मैं बायस्ड हूँ, क्योंकि मेरा मन कर रहा है ये सोलह सौ से ऊपर जाए। पर मैं जो देख रहा हूँ आज मैंने इसमें काफ़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग करी है, जिसकी मैं चर्चा आपको दिखाऊंगा अभी। तो ये थे सारे। और गिरने वालों में आप देखेंगे प्रमुख था IDFC first bank, Axis bank, ICICI bank, Kotak Mahindra, Federal bank, PNB. हालांकि बड़ी गिरावटें जो है दो ही शेयरों में थी, आईडीएफसी फर्स्ट में और एक्सिस बैंक में। चार्ट पे बुल ट्रेंड इंटैक्ट है, देखिए आप बुल ट्रेंड इंटैक्ट है, अगर आप देखेंगे बुल ट्रेंड इंटैक्ट है। बुलिंजर बैंड नीचे वाला ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर वाला ऊपर ही है, सारे मूविंग एवरेज भी इंटैक्ट है। इवन इसका एमएसीडी चार्ट भी बड़ा काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हालांकि आज बड़े दिनों के बाद लाल हिस्टोग्राम बना है, जो ये कह रहा है थोड़ा सा थमाव आया। आरएसआई भी इसका सिक्सटी थ्री पे है, यानी ओवरऑल टेक्निकल इंडिकेटर्स पे अगर हम बात करें तो बाजार फुल टॉस स्ट्रांग है, कोई इसमें कमी नहीं है साहब। निफ्टी बैंक पूरा स्ट्रांग है, हो सकता है अगले हफ्ते मजेदार देखने को कुछ मिले। अब सैंतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस पे बंद हुआ तो आप अड़तालीस हज़ार पकड़िए, अड़तालीस हज़ार पे कॉल राइटिंग ज़्यादा है, पुट राइटिंग रिलेटिवली कम है, यही मैक्सिमम पेन है। थोड़ा नीचे जाते हैं तो कॉल राइटिंग कम हो जाती है, पुट राइटिंग बढ़ जाती है। थोड़ा ऊपर जाते हैं तो कॉल राइटिंग अच्छी मजबूत है, बड़ी तो नहीं है, अच्छी मजबूत है, पर पुट राइटिंग काफ़ी कम हो जाती है। तो रेंज जो निकल के आ रही है सैंतालीस पाँच सौ से लेके अड़तालीस पाँच सौ की बड़ी रेंज निकल के आ रही है, जिसके अंदर बाजार घूम सकता है। हल्की स्टार्ट है वन मंथ की, वीक की, मंथली तो न्यूट्रल ही चल रहा है और हल्की ही स्टार्ट है वीक की, तो काफ़ी गुंजाइश है बाजार के ऊपर भागने की। पीसीआर लो है, यानी पुट राइटिंग कम है, कॉल राइटिंग ज़्यादा है, यानी कहीं ना कहीं बाजार में जो है कमज़ोरी के संकेत हैं, तो उसको ब्रीच करना बड़ा आसान है। जब बाजार ठंडा हो रहा हो तो ऑपरेटर के लिए आसान होता है बाजार को भगाना। अब मैंने आज एक लाख अट्ठासी हज़ार का प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से प्रॉफिट बुक किया। ओपल और बैरिल में मैंने आज सात स्क्वायर ऑफ किए, सात पोजीशंस, दो मैंने एग्रेसिव पुट्टे बेची हैं, दो सेफ पुट्टे बेची है, पांच सेफ कॉलें बेची हैं, पांच बार कैश सेगमेंट में खरीदारी करी है। अब मैंने देखो क्या करा, अशोक लेलैंड की एक कॉल को स्क्वायर ऑफ किया, दस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हुआ। रिलायंस की कॉल को स्क्वायर ऑफ किया, आप कहेंगे यार क्यों किया स्क्वायर ऑफ लॉस में, मैंने ना हायर स्ट्राइक प्राइस की अगले मंथ की बेच दी, उसका प्रीमियम भी ज़्यादा था, मुझे लग रहा है ये भागेगा, इसलिए मैंने कहा चलो हायर स्ट्राइक प्राइस की बेच देते हैं, एक महीना इंतजार कर लेंगे, पैसे एक्स्ट्रा आ जाएंगे, वो ज़्यादा है। अच्छा, टाटा केमिकल के मैंने एक फ्यूचर को स्क्वायर ऑफ किया, हालांकि मैंने इसको स्क्वायर ऑफ किया बारह सौ पंद्रह पे और उसके बाद साला भाग गया, तेरह सौ के पार हो गया, रुक जाता तो पचास हज़ार रुपये और बच जाते। मैडम का चेहरा देखने वाला, गुस्से वाला चेहरा दिखा रही भाई मुझे क्या पता इतना भागेगा। यूपीएल की मैंने कॉल को स्क्वायर ऑफ किया, चौबीस हज़ार तीन सौ दस का प्रॉफिट कमाया। हिंदुस्तान यूनिलीवर के मेरे पास तीन लॉट थे, नौ कितने कितने शेयर स्क्वायर ऑफ किए हिंदुस्तान लीवर के, उसमें है हिंदुस्तान लीवर के मैंने कई सारे लॉट स्क्वायर ऑफ किए। आजकल थोड़ा सा पता नहीं क्या मैं बढ़ गया हूँ, पंद्रह सौ यानी पाँच लॉट स्क्वायर ऑफ किए मैंने, पाँच लॉट पंद्रह सौ पुट्टे थी, पाँच लॉट मैंने स्क्वायर ऑफ किए जिसमें मुझे चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्तर का मुनाफा हुआ। और इसके भी मैंने छः लॉट स्क्वायर ऑफ किए, तीन हज़ार थे इसके मेरे पास, छः लॉट स्क्वायर ऑफ किए जिसमें मुझे छप्पन हज़ार का प्रॉफिट हुआ। तो ये थी सारी कहानी। इसके अलावा मैंने इंडसइंड बैंक के चार फ्यूचर खरीदे हुए थे, एक फ्यूचर स्क्वायर ऑफ किया, तीन फ्यूचर बच गए, पंद्रह सौ पाँच सौ का लॉट है ना, ये चार फ्यूचर का प्रॉफिट है, तो वन बाय फोर कर लीजिए तो एक फ्यूचर का प्रॉफिट आ जाएगा। तो ये थी सारी कहानी जो आज की मैंने आपको बताई है। तो भैया सीधी सी बात है, बाज़ार में जैसा कि आप देख रहे हैं एडवांस ज़्यादा थे, डिक्लाइन कम थे, मजबूती लौटी है, पर चूंकि तीन दिन का बंद है तो इसलिए लोग लगता है ज़्यादा पोजीशनें बना के नहीं गए। बाज़ार सुबह चढ़ा, लाइफ टाइम हाई टच किया और वो ठंडा हो गया। मैं आपको इसी तरह से दिखाता रहता हूँ कि किस तरह से कैश मैनेजमेंट करना है, रिस्क मैनेजमेंट करना है, किस तरह से मैं बहुत ज़्यादा ट्रेड लेता हूँ। मैं आपको रिस्क और रिवॉर्ड का एनालिसिस दिखाता हूँ, कैसे हम किस वक्त अपनी पोजीशनों को स्क्वायर ऑफ करते हैं, कैसे करना चाहिए, किस तरीके से जब बाज़ार में घबराहट होती है हमें फेवरेबल पोजीशन बनानी चाहिए, जब बाज़ार में ग्रीड होता है हमें पोजीशनें अपनी प्रॉफिट वाली काटनी चाहिए। ये सब बातें मैं आपको अपनी वीडियोस के द्वारा और डेमोस के द्वारा सिखाता हूँ। मैं कोई टिप नहीं देता हूँ, कोई मेरे से पूछ भी लेता है सर ये शेयर खरीद लें ये शेयर बेच दें, तो मेरा एक ही जवाब होता है, बेटा अपने रिस्क एपेटाइट से काम करो, दूसरे की देखा देखी सुनी सुनाई किसी की टिप मत लो, क्योंकि जिसने ली टिप उसकी हुई डिप। टिप देने वाले को तो पता ही नहीं होता ना आपका रिस्क एपेटाइट क्या है, वो तो अपने हिसाब से बोल देता, कुछ भी बोल देगा। तो किसी की बात पे काम नहीं करना चाहिए। अगर आप मेरे स्टूडेंट बनना चाहें व्हाट्सएप के सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर seventy eleven three twenty three zero double seven मेरी टीम को कॉल करिए। DMAT Account खुलवाना हो तो इसी नंबर पर कॉल करिए या लिंक ले लीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे भी खोल सकते हैं। अगर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके प्लेटफॉर्म का ना मिले तो मेरी टीम को इस नंबर पर जरूर कॉल करिए। यूट्यूब का स्टूडेंट बनना हो तो मेंबरशिप सेक्शन में जाकर आप बन सकते हैं। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से उसको ज्वाइन करिए। इसी के साथ darling bye bye, God bless you, happy investing, और आप stock market के बेताज बादशाह बने।